नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में रोजगार समाचार से संबंधित खबरों के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे बड़ी खबर आज जो आ रही है ये है उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती की मंजूरी मिल चुकी है और ये विज्ञापन बहुत ही जल्द आने वाला है। LT grade के बारे में भी अच्छी खबर, इकतीस जुलाई जुलाई तक शुरू हो जाएगी काउंसलिंग। 26 दिन में pcs 2018 का इंटरव्यू पूरा हो जाएगा और august में नौ सौ अट्ठासी pcs अधिकारी प्रदेश सरकार को मिल जाएंगे। इसके साथ साथ एक और बड़ी खबर है कि बीएड प्रवेश परीक्षा की तारीख बढ़ सकती है। तो इन सभी खबरों पे विस्तार से चर्चा करते हैं इस वीडियो में। शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह की अपडेट आपको मिलती रहे। सबसे पहले बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर पे। उनतालीस सौ पदों पर भर्ती को मिली मंजूरी, अशासकीय महाविद्यालयों में होनी है असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती। विज्ञापन संख्या 50 के तहत ये भर्ती होगी और इसका इंतज़ार छात्र काफ़ी दिन से कर रहे थे, अब यह इंतज़ार समाप्त हो गया है। शासन से मौखिक अनुमति मिल गई है। रिक्त पदों की समीक्षा के बाद निदेशालय जल्द ही उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को भर्ती के लिए पदों का अधियाचन भेजेगा। असिस्टेंट प्रोफेसर के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए आयोग ने चार साल पहले पहला विज्ञापन जारी किया था, जिसकी भर्ती प्रक्रिया अब जाकर पूरी हुई है। इसके बाद कोई नया विज्ञापन नहीं आया। 1150 वाली भर्ती जो है अब जाके पूरी हुई है। अभी भी इसमें एक दो विषय का पेंच फंसा हुआ है। डेढ़ साल पहले निदेशालय ने असिस्टेंट प्रोफेसर के पाँच सौ चौंतीस रिक्त पदों के लिए आयोग को अधियाचन भेजा था, लेकिन आयोग की ओर से विज्ञापन जारी किए जाने से पहले ही निदेशालय ने अधियाचन वापस ले लिया। उस वक्त निदेशालय की ओर से बताया गया था कि समीक्षा के बाद फिर से लागू किया जाएगा, इसलिए विज्ञापन वापस लिया गया था। तो अब इस इस वाले विज्ञापन में जो अभी विज्ञापन आ रहा है, इसमें ईडब्ल्यूएस के आरक्षण की व्यवस्था लागू कर दी गई है। सौ समीक्षा से अधिक लागू कर दी गई है। यह कार्य पूरा होते ही शासन के निर्देश आए कि सभी रिक्त पदों का सत्यापन करा लिया जाए। तो सब मिला के उनतालीस सौ पदों पर प्रस्ताव भेज दिया गया है। काफ़ी कम समय तक प्रस्ताव शासन में अटका था। और इसमें डॉक्टर वंदना शर्मा क्या कहती हैं, यहाँ पे देखिए। डॉक्टर वंदना शर्मा जो कि उच्च शिक्षा निदेशक हैं, उन्होंने कहा है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए शासन से मौखिक मंजूरी मिल गई है। शासन की ओर से कहा गया है कि अगर इससे पूर्व भर्ती के लिए अनुमति नहीं मांगी गई है तो इस बार भी निदेशालय अपने स्तर से भर्ती के लिए अधियाचन भेज दे। रिक्त पदों की समीक्षा के बाद जल्द ही अधियाचन यूपीएचईएससी को भेज दिया जाएगा और इसके बाद यूपीएचईएससी भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करेगा।
pcs के इंटरव्यू दोस्तों मैंने आपको बताया था कि 13 जुलाई से शुरू हो जाएंगे और 25 अगस्त से पहले परिणाम आने की उम्मीद है। तो जो इंटरव्यू है ये 26 दिन में पूरा होंगे और इसके लिए लिस्ट जारी कर दी गई है। वेबसाइट पे आप अपना जाके इंटरव्यू लेटर देख सकते हैं अगर आप pcs का इंटरव्यू दे रहे हैं तो वहाँ से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और 26 दिनों के तक होने वाले इंटरव्यू में जो है इसके रविवार भी पड़ रहे हैं, दो साप्ताहिक अवकाश भी पड़ रहे हैं और pcs के नौ सौ चौरासी पदों पर भर्ती के लिए छब्बीस सौ उनहत्तर अभ्यर्थियों को साक्षात्कार में शामिल किया गया है। चार पद ऐसे हैं जिन पर साक्षात्कार नहीं होना है, वो रिटर्न के बेस पर, मुख्य परीक्षा के रिटर्न के बेस पर ही भरे जाएंगे, तो उनका साक्षात्कार नहीं हो रहा। कुल पदों की संख्या नाइन एट एट है, नौ सौ अट्ठासी है। साक्षात्कार प्रतिदिन दो सत्रों में सुबह नौ बजे और दोपहर बारह बजे से आयोजित किया जाएगा। साक्षात्कार में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को आयोग की वेबसाइट पर ऑनलाइन फॉर्म सेट करना, फॉर्म सेट जो है वो भरना है और इसे डाउनलोड करके प्रिंट निकालना है और हार्ड कॉपी अपने अन्य अभिलेखों के साथ इंटरव्यू में ले जाना है। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है न्यूज़ की तेरह जुलाई से लेकर इकतीस जुलाई तक लगातार इंटरव्यू चलेंगे, फिर एक से तीन अगस्त तक कोई इंटरव्यू नहीं होगा। इसके बाद चार से लेकर सात अगस्त तक लगातार इंटरव्यू चलेंगे। तो ठीक है, ये इंटरव्यू जो है चार अगस्त तक हो जाएंगे और अगस्त में ही इंटरव्यू समाप्त होते ही, जैसा कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करता है, इंटरव्यू समाप्त होने के बाद बहुत तेज़ी से result जारी कर देता है, तो नौ सौ अट्ठासी pcs अधिकारी अगस्त में उत्तर प्रदेश को मिल जाएंगे। LT grade की बात कर लेते हैं, इकतीस तक शुरू हो रही है काउंसलिंग। अपर निदेशक ने अभ्यर्थियों को दिया आश्वासन, खुद अंजना गोयल जी ने आकर अभ्यर्थियों को आश्वासन दिया है। कल मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया भी था। यूपीपीएससी से चयन होने के बावजूद नियुक्ति में हो रहा था विलंब, तो विकी खान जी पूरी टीम के साथ निदेशालय गए और उन्होंने अंजना गोयल मैडम से बात की, उन्होंने शासन स्तर पर बात की। उसके बाद खुद वो अभ्यर्थियों के सामने आई और वहाँ पर उन्होंने बताया कि इकतीस जुलाई से जो है आपका काउंसलिंग, आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी, जिसमें जिला अलॉटमेंट, ओ सॉरी, कॉलेज अलॉटमेंट भी शामिल है। कोरोना के बारे में देखिए, दो सौ उनतालीस विशेषज्ञों ने कहा है कि हवा से फैलता है कोरोना, उस इसको इन्होंने मान लिया है। इसके लिए जो मास्क लगाना है वो आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि फिजिकल टच से तो कोरोना, कोरोना फैलता ही है, अगर हवा से भी कोरोना फैलता है, जैसा कि दो सौ उनतालीस विशेषज्ञों ने दावा किया है, तो इससे काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। वैसे भी संक्रमण इसमें काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। उत्तर प्रदेश में लखनऊ तीसरे नंबर पर आ गया है।
तो आप लोगों को अपनी बचाव के लिए ज़रूरी कदम उठाने चाहिए। ये देखिए, प्रदेश के कोरोना प्रभावित शहरों में लखनऊ नंबर तीन पे आ गया है। 602 मरीज यहाँ पर अभी भी सक्रिय है। गाजियाबाद में बारह सौ इक्यावन, नोएडा में दस सौ इकतालीस। और यहाँ पे देखेंगे आप, आगरा का नाम नहीं है, टॉप फाइव में आगरा का नाम नहीं है, जहाँ पे काफ़ी पेशेंट पहले हुआ करते थे आगरा में। और पूर्व डिप्टी मेयर अभय सेठ समेत दो को कोरोना की पुष्टि हुई है लखनऊ में। दोस्तों, गाजीपुर से तीन फर्जी शिक्षक मिले हैं और जैसा कि हर ज़िले में बीएसए जांच कर रहे हैं बीईओ के माध्यम से, और जो भी फर्जी शिक्षक मिल रहे हैं उनको जो है सस्पेंड किया जा रहा है। तो दूसरों के डॉक्यूमेंट से नौकरी करने वाले ये शिक्षक हैं। तो इसी श्रृंखला में गाजीपुर में ज़िले में तीन शिक्षक बीएसए के फर्जी हस्ताक्षर से समाज कल्याण विभाग द्वारा संचालित स्कूलों में नौकरी पा गए। नियुक्ति पाने के बाद समाज कल्याण विभाग के स्कूलों में दो साल से शिक्षक पढ़ाते रहे। इन सभी के नियुक्ति पत्रों पर तत्कालीन बेसिक शिक्षा अधिकारी अशोक कुमार यादव के हस्ताक्षर हैं, जिन्हें दो साल बाद जांच में फर्जी बताया गया, यानी कि उन्होंने सिग्नेचर भी फर्जी किया था। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में देखिए पोस्टर अभियान जारी किया गया है। भ्रष्टाचार के विरुद्ध पोस्टर जारी किया गया है और इसमें जो लिखा गया है उसमें लिखा गया है कि भ्रष्टाचार की सीबीआई जांच कराओ, भ्रष्टाचार में लिप्त दोषियों को गिरफ्तार करो, बहुत हो रहा भ्रष्टाचार, चुप क्यों बैठे चौकीदार, भर्ती नहीं भ्रष्टाचार है, तानाशाही सरकार है, यूपी की बड़ी महामारी परीक्षा से पहले आंसर की जारी, भ्रष्टाचार नहीं रोजगार चाहिए, एक करोड़ का हिसाब चाहिए और नारों से सवाल उठाए। तो ये सारी चीज़ें जो है इन पोस्टरों पे लिखी जा रही हैं और ये पोस्टर अभियान चलाया जा रहा है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित। बीएड प्रवेश परीक्षा की तिथि बढ़ सकती है। उनतीस जुलाई को जो प्रस्तावित है प्रवेश परीक्षा जिसको लखनऊ यूनिवर्सिटी करवा रहा है उसकी डेट बढ़ाई जा सकती है। अपर मुख्य सचिव उच्च शिक्षा मोनिका गर्ग की मौजूदगी में सोमवार को लखनऊ विश्वविद्यालय में हुई बैठक में इस पर मंथन किया गया। कोरोना को लेकर केंद्र सरकार के दिशा निर्देश और परीक्षा केंद्रों को लेकर किए जा रहे बदलावों के मद्देनज़र इस, इसे आगे बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत इसे उनतीस जुलाई को प्रदेश भर में पचास जिलों में कराने की तैयारी थी। बीएड प्रवेश परीक्षा 2020-20 कराने की जिम्मेदारी लखनऊ विश्वविद्यालय को सौंपी गई है। अभी तक पुराने निर्देशों के हिसाब से तैयारी की जा रही है और नए निर्देशों के हिसाब से जो है पूरी व्यवस्था नहीं हो पाएगी, इसलिए 8 जुलाई तक सभी से परीक्षा केंद्र बनाने के लिए राजकीय और सहायता प्राप्त संस्थानों के नाम मांगे गए हैं, जिनमें जिला विद्यालय निरीक्षकों की मदद ली जा रही है। ऐसे में परीक्षा की तिथि में परिवर्तन की संभावनाएँ हैं। तो एक संभावना ये है कि डेट इसकी आगे बढ़ाई जा सकती है। इस लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा परेशान मध्यम वर्ग के लोग रहे हैं, उनके ऊपर आर्थिक मार पड़ी है। पाँच करोड़ से ज़्यादा लोग बेरोजगार हो गए हैं। मध्यम वर्ग यानी कि किसी भी तरह से कोई भी नौकरी करके अपना गुजर बसर करने वाला इंसान, तो ये जो मध्यम वर्ग है सबसे ज़्यादा मार इसी पे पड़ी, क्योंकि प्राइवेट नौकरियाँ बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं। जहाँ जिनकी नौकरी बची हुई है उनको भी पेमेंट आधा ही मिल रहा है, पूरी तरह से पेमेंट नहीं मिल रहा है। और जो रोज़गार करके अपना जीवन निर्वाह करते थे मध्यम वर्ग के लोग, जैसे कि इसमें दुकानदार या छोटे मोटे बिजनेस वाले लोग हैं, तो उन सबका बिजनेस पूरी तरह से चौपट हो चुका है। और उन, उनके बिजनेस में जो दो चार लोगों को और वो रोज़गार देते थे वो सब बेरोज़गार हो चुके हैं। तो सबसे ज़्यादा मार जो है इस समय मध्यम वर्ग पर ही पड़ी है, कोरोना के चक्कर में जो लॉकडाउन हुआ है उससे। अगर आप फिटर से आईटीआई किए हैं, इलेक्ट्रीशियन हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स से किए हैं आईटीआई, कारपेंटर हैं, मशीनिस्ट हैं, टर्नर हैं, तो आपके लिए एक अच्छा अवसर है। चौहत्तर पदों पर अप्रेंटिस आपको मिल रहा है। भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम, यानी कि आपको W W W dot A L I M C O dot in पर जाकर अप्लाई करना है। और लास्ट डेट भूलिएगा नहीं, 21 जुलाई 2020 है। तो आईटीआई छात्रों के लिए ये न्यूज़ है। डीएलएड के छात्रों की एक न्यूज़ है, यहाँ पे देखिए, इसमें लिखा है कि डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षुओं ने बेसिक शिक्षा विभाग की सभी शिक्षक भर्तियों में प्रथम वरीयता दिए जाने की मांग को लेकर हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। रजत सिंह और अन्य की ओर से दाखिल याचिका पर 8 जुलाई को सुनवाई होगी। अभ्यर्थियों का कहना है कि डीएलएड और बीटीसी विशेष रूप से बेसिक स्कूलों में पढ़ाने के लिए प्रशिक्षित कोर्स हैं, इसलिए शिक्षक भर्तियों में इनको पहली वरीयता दी जानी चाहिए। इसके बाद बची सीटों पर बीएड या अन्य डिग्री धारकों को मौका मिलना चाहिए। विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों के अंतिम वर्ष की परीक्षा सितंबर में होगी। परीक्षा में नहीं बैठ पाने वाले छात्रों को दोबारा मौका मिलेगा। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने भी इसकी पुष्टि कर दी है। सूत्रों के मुताबिक यूजीसी की बैठक में हरियाणा विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर आर सी कुल्हड़ समिति की रिपोर्ट पर चर्चा हुई। इसके आधार पर यह तय हुआ कि अंतिम वर्ष के छात्रों को परीक्षा देनी होगी। समिति ने देश के सभी विश्वविद्यालयों से यह करने के बाद अपनी रिपोर्ट दी है, बात करने के बाद अपनी रिपोर्ट दी है। तो दोस्तों ये थी आज की प्रमुख खबरें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।